नमस्कार दोस्तों, यह किस्सा Marina Abramovic की ज़िंदगी का है। सन 1974 में मरीना ने एक आर्ट performance दी। वह performance उन्होंने हॉल में खड़े होकर लोगों के सामने दी। यह performance रात आठ बजे से सुबह दो बजे तक चली। उस performance के दौरान मरीना एक इंसान ना होकर केवल एक वस्तु थी। उस हॉल में एक टेबल रखा गया था और उस टेबल पर कुछ चीज़ें रखी गई थीं, कुछ अच्छी और कुछ बुरी, जिनकी संख्या बहत्तर थी। दरअसल अच्छा और बुरा यह हम पर निर्भर करता है कि हम किसी चीज़ का किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं। उस टेबल पर एक गुलाब का फूल, परफ्यूम, ब्रेड, अंगूर, वाइन, कैंची, कील, लोहे की एक छड़, एक लोडेड बंदूक आदि सामान रखा गया था। उस हॉल में मौजूद सभी लोगों को यह इजाज़त थी कि वह उस टेबल पर रखी गई किसी भी चीज़ का इस्तेमाल मरीना पर कर सकते हैं और यदि इस दौरान मरीना को कुछ हो जाता है तो उसकी जिम्मेदार वह खुद होंगी। अब मरीना ने अपनी performance शुरू की। शुरुआत में सब कुछ सामान्य सा था। लोग मरीना के पास गए, उन्होंने उन्हें देखना शुरू किया। कुछ लोगों ने उन्हें गुलाब दिया, कुछ लोगों ने उनके साथ खेला और कुछ ने उन्हें चूमा भी। लेकिन जैसे जैसे समय बढ़ता गया, लोगों का भयाना चेहरा सामने आने लगा। उस भीड़ से एक शख्स निकलकर उस टेबल की ओर गया। उसने वहां से ब्लेड उठाई और मरीना के गले पर चला दी। अब मरीना के गले से खून बहने लगा और वह शख्स उस खून को पीने लगा। कुछ लोगों ने मरीना के जिस्म में कीलें चुभो दी। एक शख्स कैंची लेकर मरीना के कपड़े काटने लगा। लोगों ने मरीना को उठाकर उस हॉल में घुमाना शुरू कर दिया और एक शख्स उस भीड़ से निकलता हुआ उस टेबल की ओर गया। उसने वहां से वह लोडेड बंदूक उठाई, मरीना के हाथ में थमा के वह मरीना की ओर तान दी। यह सब पूरे छः घंटे तक यूं ही चलता रहा। अब छः घंटे बाद मरीना ने अपनी performance ख़त्म की। अब वह एक वस्तु ना होकर एक इंसान थी। अब मरीना ने हिलना शुरू किया।
और एक एक करके मरीना उन सभी लोगों के पास गई जिन्होंने उन्हें परेशान किया था, जिन्होंने उनके साथ बुरा बर्ताव किया था। मरीना ने उन सबसे नज़रें मिलाई, लेकिन सबकी नज़रें नीचे थीं। वह अपने हरकतों के लिए शर्मिंदा थे। मरीना की इस performance ने यह साबित कर दिया कि हम केवल तभी तक अच्छे हैं जब तक हमें बुराई करने का मौका नहीं मिलता। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये किस्सा पसंद आया होगा, और यदि आपको ये किस्सा पसंद आया है तो इसे लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें, ताकि मैं आपके लिए इस प्रकार की कविताएं, कहानियाँ, किस्से लाता रहूँ। तो आपसे जल्द मिलूंगा किसी नई कविता, कहानी, किस्से के साथ, और तब तक के लिए नमस्कार।